हेलो बच्चों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का द्रोण स्कूल में। बच्चों, हम लगातार मेंटल एबिलिटी और जनरल इंटेलिजेंस से रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कर रहे हैं। मेंटल एबिलिटी की बात करें तो नवोदय विद्यालय में उसके 10 सेक्शन आते हैं। जिस सीक्वेंस में आपसे क्वेश्चन पेपर में जो प्रश्न पूछे जाते हैं उसी सीक्वेंस में मैं आपको एक एक क्वेश्चन पढ़ाता हूं कि जिस जैसे ऑड मैन आउट पहले, सिमिलर फिगर, then pattern, उसी सीक्वेंस में हम चलते हैं। साथ में जो मेंटल एबिलिटी के क्वेश्चन होते हैं jnv में, वही क्वेश्चन नॉन वर्बल रीजनिंग के रूप में आते हैं sainik school में। और साथ में जीआई यानी जनरल इंटेलिजेंस के वर्बल रीजनिंग दोनों कराता हूं, यानी sainik school के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और नवोदय विद्यालय के दोनों हम साथ में कवर कर लेते हैं पूरे सीक्वेंस वाइज। ठीक है, तो आप सभी को पता है कि sainik school में जनरल इंटेलिजेंस के अंतर्गत 25 क्वेश्चन आते हैं। वन क्वेश्चन का कितना 2 मार्क्स होता है, ठीक है, तो टोटल 50 मार्क्स sainik school में। ठीक है, और नवोदय विद्यालय की बात करें तो यहाँ पे कितने क्वेश्चन पूछे जाते हैं, मतलब 50% वेटेज, यानी 100 नंबर का जो आपका पेपर होता है उसमें 50 नंबर अकेले मेंटल एबिलिटी का होता है। ठीक है, तो बहुत ही अच्छे से हमको मेंटल एबिलिटी और जनरल इंटेलिजेंस की पढ़ाई करनी है दोनों, जो भी sainik school की तैयारी करें साथ में नवोदय विद्यालय दोनों की। ठीक है, तो हम क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। आपको तो पता ही है पैटर्न, जैसे ही स्क्रीन पर आपके क्वेश्चन आए आप सभी को कमेंट बॉक्स में आंसर लिखने का प्रयास करना है खुद से, क्योंकि हमको स्टार्टिंग से ही आदत डालनी है किस तरीके से अपने क्वेश्चन सॉल्व हो रहे हैं। ठीक है, लास्ट तक तो आप इतने अच्छे से तैयार हो जाएंगे, ठीक है, क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए, पेपर सॉल्व करने के लिए, कि आप जैसे ही क्वेश्चन देखेंगे आंसर बता देंगे। इसलिए हमको स्टार्टिंग से ही आदत डालनी है कि हम जैसे ही क्वेश्चन देखें खुद से सॉल्व करने का प्रयास करें। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। आप सभी वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों भाई बंधु को शेयर कीजिए जो भी नवोदय विद्यालय या sainik school की तैयारी कर रहा था, कि सभी साथ में मिलकर देख सके। कमेंट बॉक्स को में आप सभी को अपने पूरे आंसर लिखना है, जितने भी क्वेश्चन आएंगे उसको सीक्वेंस वाइज कमेंट बॉक्स में आप सभी आंसर दीजिए, मैं आप सभी के आंसर देखूंगा। ठीक है, चलिए पहला क्वेश्चन है odd man out. Navodaya Vidyalaya के एग्जाम में इसी सीक्वेंस में, मतलब पहले ऑड मैन आउट के क्वेश्चन आएंगे, देन सिमिलर फिगर पैटर्न। अभी मैं जिस सीक्वेंस में आपको जो नॉन वर्बल रीजनिंग बोल लीजिए या फिर आप इसको, ठीक है, या फिर मेंटल एबिलिटी जो jnv में पूछा जाए तो जो भी बोल लीजिए, ठीक है, यही चीज होगा जो आपको जनरल इंटेलिजेंस यानी sainik school में नॉन वर्बल रीजनिंग के रूप में पूछे जाएंगे 5 से 6 क्वेश्चन 25 में से। और मेंटल एबिलिटी अगर jnv की बात करें तो 40 क्वेश्चन तो फिक्स है, यहीं से 40 क्वेश्चन तो आने ही है, पहले से सिलेबस फिक्स है कि 10 सेक्शन है, 10 सेक्शन से ही टोटल कितने 40 क्वेश्चन आएंगे, उसमें तो कुछ कुछ अलग है ही नहीं। तो प्रैक्टिस प्रैक्टिस कीजिए नवोदय विद्यालय के लिए प्रश्नों की, तो आपके 40 क्वेश्चन की प्रैक्टिस हो जाएगी। बहुत ही सिंपल होते हैं, आराम से बस थोड़ा थोड़ा लॉजिक समझना है। ठीक है, यहाँ पे ऑड मैन आउट के क्वेश्चन सॉल्व करना है, मतलब भिन्न आकृति असंगत, क्या है, असंगत आकृति बतानी है, मतलब जो सबसे अलग है। तो देखिए यहाँ पे सबसे अलग कौन सा है, आपको क्या लग रहा है बताइए इसमें। देखिए यहाँ पे लाइनें गिनना है, ठीक है, एक लाइन, दो लाइन, तीन लाइन, चार, पांच, छह, सात, तो यहाँ टोटल कितने, 7 लाइन है, 1 2 3 4। यहाँ कितनी लाइन्स है, 4 लाइन्स है, वन टू थ्री, यहाँ पे कितनी लाइन्स है, थ्री लाइन्स है। One two three four five, यहाँ कितनी लाइन्स है, फाइव। अब एक चीज देखिए, आपको कुछ अलग नजर आ रहा है क्या? सबसे अलग कौन सा नजर आ रहा है? देखिए इवन और ऑड नंबर, सम संख्या और विषम संख्या का कॉन्सेप्ट। देखिए ये सेवन क्या है, ऑड नंबर, ठीक है। अपना ये फोर क्या है, इवन यानी सम संख्या है। ये क्या है, ऑड है, साथ में ये क्या है, ऑड है। देखिए ऑप्शन नंबर ए, सी और डी ऑड है, क्या है, ऑड है ना, ऑड नंबर यानी कि विषम संख्या है, जबकि ऑप्शन नंबर बी इवन है, इसलिए अपना सबसे अलग कौन सा हुआ, ऑप्शन नंबर बी, इसलिए अपना आंसर है ऑप्शन नंबर बी, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं हम। समान आकृति, फिगर को मैच करना है, सेम टू सेम बताना, इसमें कुछ भी नहीं समझाना आपको, सीधा आंसर ऑप्शन नंबर डी, जो यहां दिख रहा है वही देख लीजिए, सेम टू सेम, ठीक है। चलिए अब आपके लिए आगे ये क्या है, जीआई यानी जनरल इंटेलिजेंस का क्वेश्चन, इसमें भी आपको दिमाग लगाना पड़ेगा, समझिए। यहां क्या लिखा हुआ है, पांच दोस्त थे, ठीक है, पांच दोस्त अमन, अभय, भरत, चेतन तथा दीपक एक पंक्ति में खड़े हुए हैं। अमन सबसे आगे तथा चेतन सबसे पीछे खड़ा है, भरत अभय तथा चेतन के मध्य में खड़ा है तथा दीपक अमन तथा अभय के मध्य में खड़ा है। तो उस पंक्ति में मध्य में कौन खड़ा है बताइए। Five friends Aman, Abhay, Bharat, Chetan and Deepak are standing in a row. Aman is at the front and Chetan is standing at the back, ठीक है, ये जब स्टार्टिंग में बता दिया गया। Bharat is standing between Abhay and Chetan and Deepak is, is standing between Aman and Abhay. Then who is standing in the middle of that row, मतलब जो अपनी लाइन होगी, जो रो होगी, उसके मिडिल में कौन खड़ा है। चलिए स्टार्टिंग देखते हैं हमने क्या लिखा है। देखिए यहां पे लिखा है Aman is the front and Chetan is standing at the back. जैसे कोई एक क्या है, एक, एक पंक्ति है, ठीक है, एक पंक्ति है, मान के चलिए एक पंक्ति हमने मान लिया। इसमें लिखा है ना अमन is a front, यहां पे लिखा हुआ देखिए अमन सबसे आगे है, तो यहां पे हम लिख दिए अमन सबसे आगे हो गया। और सबसे बैक मतलब पीछे देखिए क्या है, पीछे खड़ा हुआ है चेतन, यहां पे हमने लिख दिया चेतन, ठीक है, चेतन लिख दिया। अब दूसरा स्टेटमेंट क्या है, भरत जो है अभय और चेतन के मध्य में खड़ा हुआ है। भरत जो है किसके मध्य में, चेतन और अभय के मध्य में खड़ा हुआ है, ठीक है। तो यहां भरत है मान के चलिए, ठीक है, मान के चलिए भरत है, ठीक है। तो भरत जो है किसके किसके मध्य में है, यहां पे चेतन और किसके मध्य में है, अभय, तो यहां पे आप लिख दीजिए अभय, ठीक है। तो यहां पे देखिए, यहां पे देखिए एक नंबर हो गया ये, यहां पे कोई और आएगा, ठीक है। अब अगला क्या है, सबसे फ्रंट है मतलब ये आगे है ना, तो इसीलिए इसको मैंने एक नंबर दिया, ठीक है। अब देखें तथा दीपक जो है अमन और अभय के मध्य खड़ा है, तो दीपक ये अमन हो गया और ये अभय हो गया, अभय के मध्य कौन है, दीपक है, तो ये हो गया दीपक हो गया, ठीक है। तो देखिए अब यहाँ एक नंबर, ये दो नंबर, ये तीन नंबर और ये हो गया भरत चार नंबर और चेतन हो गया पांच नंबर। अब क्वेश्चन क्या पूछा हुआ है, देखिए क्वेश्चन क्या पूछा हुआ है कि who is standing in the middle of that row. देखिए इधर से मिडिल में कौन सा है, अभय, तो अपना आंसर क्या आ गया, अभय, ठीक है ना। सभी कंडीशन सेटिस्फाई हो गई। अब देखते हैं एक बार कंडीशन देखें, अमन सबसे आगे है, जी हाँ अमन सबसे आगे है, चेतन सबसे पीछे है, चेतन सबसे पीछे है, सही है, ठीक है, चेतन सबसे पीछे दिख गया हमको। अब बात करें क्या है अगला कंडीशन, भरत अभय और चेतन के मध्य में है, तो ये देखिए भरत है, ठीक है, भरत किसके मध्य में? चेतन और अभय के मध्य में है, बिल्कुल सही। ठीक है, इसका अगला कंडीशन है दीपक अमन और अभय के मध्य में है, तो दीपक ये हुआ, अमन और अभय के मध्य में है, कंडीशन सेटिस्फाई, आंसर है अपना अभय। है क्या ऑप्शन में? जी हाँ, ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट है। ठीक है, चलिए आगे क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। ये देखिए पैटर्न का क्वेश्चन आ गया, तो पैटर्न के क्वेश्चन को कंप्लीट कीजिए जैसा सीक्वेंस हो रहा है। इसमें क्या दिख रहा है आपको? एक चीज आप देख पा रहे हैं कि ये दोनों समान है, ये दोनों समान है कहने के बाद देखिए यहाँ पे जो सर्कल बना है वो खाली है, यहाँ भी सर्कल बना है खाली, यहाँ भी सर्कल, इधर वाले जो सर्कल है देखिए कलर किए गए भरे हुए हैं। ठीक है, तो कुल मिला के बात हो रही है कि देखिए डायगोनल रूप में क्या है, दोनों सेम है, तो यहाँ भी ऐसा सेम हो जाएगा, ऐसा कर दीजिए और ऊपर को यहाँ पे कर दीजिए, कलर भर दीजिए, फिल कर दीजिए यहाँ ऐसा। ठीक है, तो अपना आंसर कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बताइए, क्योंकि देखिए ये दोनों समान है तो ये दोनों भी समान होंगे। ठीक है, पैटर्न के रूप में अगर हम सॉल्व करें तो ऑप्शन नंबर कौन सा, बी बिल्कुल करेक्ट है। ठीक है ना, चलिए आगे बढ़ें। देखिए नवोदय अल्फा बैच आप सभी के नवोदय विद्यालय की तैयारी के लिए लॉन्च किया गया है। इसमें क्लासेस की स्टार्ट हो रही है, आप कब से स्टार्ट होंगी? पंद्रह मई से। तो आप सभी अगर पंद्रह मई से पहले पहले स्टार्ट कर, मतलब ज्वाइन कर लेते हैं, इनरोल कर लेते हैं, तो आपको दो सौ रुपए की विशेष छूट मिलेगी। तो आप सभी जल्दी से जल्दी इनरोल करके अपनी तैयारी स्टार्ट करें। ठीक है, आपसे जो पहले बच्चों ने तैयारी की थी बहुत ही अच्छे ढंग से तैयारी की, बहुत ही अच्छे बच्चों ने तैयारी की, रिजल्ट भी उनका बहुत ही अच्छा आएगा, नंबर बहुत ही अच्छे स्कोर किए, बहुत अच्छे से पढ़ाई की थी, क्योंकि उन्होंने सबसे जरूरी पढ़ाई, क्योंकि पेपर इस बार का इतना भी सिंपल नहीं आया था, थोड़ा अच्छा हार्ड आया था, सब कुछ उनको पढ़ाया गया था, बहुत ही अच्छे से परफॉर्मेंस किया। तो आप सभी भी इनरोल करें। बेसिक से आपको जीरो से जोड़ना घटाना गुणा भाग से लेकर नंबर सिस्टम, फिर आगे लेवल में पढ़ाई की करवाई जाएगी। ठीक है, तो बिल्कुल अच्छे ढंग से आपकी पढ़ाई स्टार्ट होगी, जल्दी से जल्दी इनरोल करके अपनी तैयारी स्टार्ट करें। अब देखिए अगला क्वेश्चन आ गया सीरीज का। किसका क्वेश्चन आ गया? सीरीज का। तो सीरीज में कुछ भी चीजें जो होती है सीक्वेंस में आगे बढ़ती है, ठीक है, श्रृंखला में आगे बढ़ती है। देखिए पहले जो अपना सर्कल था यहां था, अगले वाले में यहां आ गया, नेक्स्ट वाले में यहां आ गया, मतलब देखिए ऐसा बढ़ रहा है, फिर ऐसा आएगा, यहां से यहां ऐसा पहुंचा, फिर यहां आ गया, अब यहां आ जाएगा। तो जो भी आंसर सही होगा उसमें यहाँ पे अपना क्या होगा, सर्कल होगा। चलिए एक और चेक कर लेते हैं ना। चलिए सर्कल तो आंसर हमको पता चल गया यही होगा। चलिए अब स्क्वायर चेक कर लें, स्क्वायर यहाँ है तो नेक्स्ट वाले में यहाँ पहुंच गया, अब यहाँ आ गया होगा, अभी आंसर यहाँ आ जाएगा। देखिए तो अपना आंसर कौन सा, ऑप्शन नंबर ए। अगर ऐसा ऐसा दो ऑप्शन में रहता तो और आगे चेक करते तो सीधा हमको आंसर दिख रहा है ऑप्शन नंबर ए अपना करेक्ट है। ठीक है, फिर से आ गया देखिए जनरल इंटेलिजेंस का क्वेश्चन। ये क्या है, वर्बल रीजनिंग है ना, जो sainik school में पूछी जाएगी। बाकी जो आपको डायग्राम वाले फिगर्स वाले करा रहा हूं, sainik school और नवोदय विद्यालय दोनों में पूछे जाते हैं। तो बहुत ही अच्छे ढंग से आराम से समझते हुए आपको क्वेश्चन सॉल्व करना। अभी से हमने स्टार्ट कर दिया, एग्जाम तक तो हम बहुत ही अच्छी से प्रिपेयर हो जाएंगे। ठीक है, चलिए देखिए, यदि सेब को केला, केला को अनार, अनार को संतरा, संतरा को आम तथा आम को अंगूर कहा जाता है, तो बताइए फलों का राजा है। If apple is called banana, banana is called pomegranate, ठीक है, pomegranate is called orange and orange is called mango and the mango is called grape, then which one is the king of fruit? देखिए फलों का राजा कौन है बताइए। फलों का राजा हम जानते हैं, फलों का राजा कौन होता है बताइए, किंग ऑफ फ्रूट्स कौन होता है? आम, यानी कि मैंगो।
कौन होता है? आम यानी मैंगो, ठीक है। लेकिन यहां मैंगो यानी आम को यहां क्या कहा जा रहा है? आम को कहा जा रहा है अंगूर। कहा, क्या कहा जा रहा है? हमको पता है हमारा आंसर होगा फलों का राजा किसे कहा जाता है? आम। लेकिन यहां पे देखिए आम को कहा जा रहा है अंगूर, तो अपना आंसर क्या हो जाएगा? आम ही आंसर आम ही है, लेकिन यहां नियम के अनुसार आम का नाम हमने क्या रख दिया? अंगूर, तो अपना आंसर हो जाएगा अंगूर, ऑप्शन नंबर ए ग्रेप्स, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, किससे सादृश्यता यानी एनालॉजी, मतलब इसमें देखिए जो पहला जो फिगर है उसका संबंध जो दूसरे फिगर से है, जिस भी लॉजिक से दोनों कनेक्टेड हैं उसी प्रकार से जो तीसरा आपका फिगर होगा वो भी उसी लॉजिक के साथ चौथे फिगर से कनेक्टेड होगा, वही लॉजिक फॉलो करना है। तो देखिए यहाँ पे क्या था, स्क्वायर का देखिए आधा हिस्सा है, मतलब इधर कंप्लीट करेंगे आधा हिस्सा है और बीच में एक लाइन है, तो ये कंप्लीट होकर क्या बन गया स्क्वायर, उसके चार भाग कर दिए गए। अब देखिए इसमें भी क्या स्क्वायर है, लेकिन ऊपर के भाग को क्या किया है, कलर करके भर दिया गया है ब्लैक कलर से, तो वो पूरा स्क्वायर पहले कंप्लीट कीजिए और देखिए कोने को क्या कर दीजिए कलर, देखिए यहां पे भी कलर और यहां पे भी कलर, एक दो तीन चार कलर, ऑप्शन नंबर डी आपका आंसर, ठीक है। यहां देखिए क्या है, ऊपर खाली है और अंदर कलर है, जबकि हमारा क्या है अंदर खाली है और बाहर साइड में क्या है कलर है, ठीक है ना, ऑप्शन नंबर डी। अब अगला देखिए जियोमेट्रिकल फिगर कंप्लीट करना है, ज्यामितीय आकृति, तो आपको बताया था मैंने इसके अंतर्गत आपके square, then circle, triangle, pentagon, hexagon, ऐसे क्वेश्चन आ जाते हैं, तो उसी तरीके के सॉल्व करना है। यहां देखिए किसका क्वेश्चन है, स्क्वायर, ज्यादातर क्वेश्चन आएंगे आपके स्क्वायर के, इसको कंप्लीट करना है, कीजिए, चलिए कंप्लीट कीजिए। देखिए स्क्वायर हमने बना दिया, अब इसको देख लीजिए जो भाग आपको जरूरत है, ठीक है, इतना आंसर आना चाहिए। चलिए बताइए आप कौन सा आंसर आ रहा है। देखिए यहाँ पे क्या है, दोनों लाइन ये ऊपर उठी हुई, फिर इसके बाद ये ऐसे गई, ठीक है, लेकिन यहाँ पे देखिए ऐसा और ये सीधी लाइन हो गई, सीधी लाइन है ही नहीं, ऑप्शन गलत, ठीक है। अब नीचे देखिए, नीचे भी लाइन सीधी है लेकिन यहाँ पे ऊपर उठी, इसको भी गलत कर दीजिए। ऑप्शन नंबर सी हाँ लग रहा है, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी को गलत कर दीजिए क्योंकि ये ऐसा है जबकि यहाँ पे सीधी लाइन है, तो ये गलत हो गया। ऑप्शन नंबर सी अपना आंसर है, ठीक है। आपको आंसर मिलेंगे, बस आप अच्छे से सॉल्व कीजिए, कोई दिक्कत नहीं आने वाली। उस आकृति को चुनिए जो अपने आकृति समूह से भिन्न है, select the figure which is different from the group of shape. तो ये क्वेश्चन ऑड मैन आउट का, मतलब सबसे अलग बता रहे हैं, मतलब ऑड मैन आउट, ठीक है। तो चलिए इसको सॉल्व करके बताइए क्या अलग लग रहा है आपको, बताइए क्या अलग लग रहा है। देखिए यहाँ पे कितने कितने डिग्री का एंगल बन रहा है, 90 डिग्री, ठीक है। यहाँ पे लाइनें सीधी सीधी है, देखिए ना, यहाँ पे देखिए सीधी सीधी लाइन है, 90 डिग्री, कितना 90 डिग्री, 90 डिग्री का एंगल बन रहा है, यहाँ पे भी 90 डिग्री का मतलब 90 अंश का कोण बन रहा है, जबकि यहाँ पे ऐसा नहीं है। देखिए सबसे अलग है, बाकी सब में एकदम सीधी, देखिए यहाँ से ऐसा है ना, इसमें सबसे अलग, इसलिए ऑप्शन डी अपना क्या है सबसे अलग है, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी। अब देखिए दर्पण आकृति यानी कि मिरर इमेज है, तो मिरर इमेज में सबसे पहले देखना है कि ऐसा शेप कहां पे बना हुआ है, कंघी की तरह, ठीक है। ये मिरर है आपका, मैंने आपको बस बताने के लिए किया कि कंघी की तरह, ठीक है। ऐसा जहां बना मतलब समझिए वहां मिरर है, तो सामने मिरर है, तो मिरर के जस्ट बगल में क्या है, ऐसा है, ठीक है, ऐसा है और लाइनिंग वाला है। तो ये लाइनिंग वाली चीज जब घूमी जाए, जब इसको देखिए ऐसा है, ठीक है, उसको ऐसा घुमाएंगे तो ये लाइनिंग वाली चीज सामने आ जाएगी, क्योंकि जस्ट मिरर के बगल में तो सामने साइड आ जाएगी, तो सामने साइड ऑप्शन नंबर किसमें है, सी में, तो अपना आंसर है ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। पेपर फोल्डिंग अनफोल्डिंग मतलब पेपर का, जैसे कोई एक पेपर है, ठीक है, पेपर है आपका, उसको क्या किया गया, फोल्ड किया गया, फिर कट कर दिया गया, फिर खोलने पे वो पेपर कैसे दिखेगा वही हमको बताना है। देखिए स्क्वायर शेप में पेपर था, बीच से मोड़ा गया, फिर एक बार मोड़ा, चार बराबर भागों में बढ़ गया। देखिए कैसे, एक भाग यहाँ, एक भाग यहाँ, एक भाग, ठीक है, बढ़ गया यहाँ। अब इसके बाद इसमें देखिए ऐसे शेप में इसको काट दिया गया अंदर से, ठीक है। अब काट दिया गया, जब पेपर को खोला जाएगा तो कैसा दिखेगा, देखिए अब पेपर को नीचे की ओर पहले खोलना है, देखिए यहां तक था, इसका नीचे है ना, तो नीचे की ओर खोलिए तो देखिए ट्रायंगल ऐसा नहीं बनेगा, क्यों? क्योंकि इसको ऐसा खोला जा रहा है, जैसे ऐसा है इसका ऐसा खोला जाएगा तो पेपर ऐसा नहीं, ट्रायंगल जो ऐसा नहीं, कैसा होगा, ये जो नीचे वाला भाग है ये ऐसा हो जाएगा और ये तो ऐसा रहेगा ही, ठीक है। अब इसको ऐसा पलटें क्योंकि इसको कंप्लीट करना है, तो ये देखिए फिर से ऐसा और ये ऐसा और यहाँ पे ऐसा और यहाँ पे ऐसा, ठीक है। तो कौन सा ऑप्शन सही हो रहा है इस हिसाब से? आप इसमें टिक नहीं लगाना, सी गलत है, ठीक है, सी गलत है, अपना आंसर है ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, क्योंकि वो पलट रहा है ना, तो जो अपना ट्रायंगल है वो ऐसा पलट जाएगा। देखिए अब क्या है, उस शब्द को चुनिए जो दिए गए शब्द के अक्षरों का प्रयोग करके बनाया नहीं जा सकता, ठीक है। Select the word which can not be formed using the letters of given words. देखिए जो भी वर्ड्स लिखे हुए हैं, ठीक है, जितने भी लेटर्स इसमें यूज हुए हैं उनसे निम्न में से कौन से मतलब वर्ड्स नहीं बना सकते, ठीक है, अक्षरों के समूह से कौन से, जिन इनमें से कौन से वर्ड नहीं बना सकते, इसमें जितने भी लेटर्स यूज हुए हैं उसका प्रयोग करके। कुल मिला के यही बात हो रही है। साइन है, ठीक है, साइन, तो इसमें देखिए S O N H H आया ही नहीं है इसमें, तो ये नहीं बन सकता, ठीक है, नहीं बन सकता H। G U G U E S G U E double S S O N G और union U N I O N, हाँ बाकी सब बन सकते हैं, ऑप्शन नंबर ए नहीं बन सकता, क्योंकि ऑप्शन देखिए इस जो अपना जो वर्ड लिखा हुआ है इसमें किसका प्रयोग नहीं हुआ है, जितने भी जितने भी लेटर्स हुए हैं इसमें देखिएगा एच वर्ड एच लेटर का प्रयोग नहीं हुआ है, इसलिए अपना ऑप्शन नंबर ए नहीं बन सकता। चलिए आगे देखें, स्पेस विजुअलाइजेशन यानी आकृति का निर्माण करना है, तो आकृति का निर्माण इसको जोड़ के कर दीजिए आप, एक है, दो है, तीन है, चार है, टोटल चारों को जोड़ना है, एक दो तीन चार पांच, इसको हटा दीजिए क्योंकि चार जब बनाना है तो पांच कहां से आ गया, एक दो तीन ही है, इसको भी हटा दीजिए अपने पास, ठीक है। अब अपने पास चार होने चाहिए, तो दो ट्रायंगल जैसे बन रहा है, यहाँ देखिए एक आध ट्रायंगल दिख रहा है क्या, दिख रहा है, चलिए, और ऐसा कुछ ऐसा शेप में, ऐसा ऐसा शेप है क्या अपने पास, नहीं है ना। अब इसमें देखिए, जी हाँ देखिए जो चार नंबर का है वो ये है, बस क्या किया गया इसको घुमा दिया गया, ठीक है। ये देखिए बन गया ना सेम टू सेम। अब ट्रायंगल देखें तो जो तीन नंबर है ये हो गया आपका, और दो नंबर ये हो गया, और एक नंबर क्या है ये देखिए, ये देखिए ये बना हुआ है, बस इसको घुमा दिया गया है ना, तो एक नंबर। तो ये कंप्लीट है, ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट है। अब बारी है लास्ट, ठीक है, दस सेक्शन आते हैं, दसों सेक्शन मैंने jnv में जो आते हैं सीक्वेंस से करा दिए। लास्ट है एम्बेडेड फिगर, यानी छिपी हुई है समाहित आकृतियां। देखिए जो ये चार अपने पास फिगर है उसमें देखिए ऐसा कहीं ना कहीं छुपा होगा, सेम टू सेम ऐसा छिपा हुआ कहीं तो होगा, हमको खोजना है, वही रिसर्च करना है, खोजते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं, यहाँ से खोजना स्टार्ट करें, यहाँ से गए फिर हो ही नहीं रहा है, चलिए यहाँ से स्टार्ट करें, यहाँ से ऐसे गए, फिर नीचे तक आ ही नहीं रहा है, नहीं आ रहा है ना, तो ये भी नहीं है। अब यहाँ कहाँ से स्टार्ट करें, यहाँ से ये भी नहीं हो रहा है, ठीक है। लास्ट वाले में चलते हैं, लास्ट वाले में हो सकता है क्या, देखिए यहाँ से स्टार्ट किया, यहाँ से ऐसा ऐसा और ऐसा, जी हाँ ऑप्शन नंबर कौन सा सही है, ऑप्शन नंबर डी। देखिए मिल गया ना, तो ऑप्शन नंबर डी अपना करेक्ट है। लास्ट क्वेश्चन आ गया, शब्दकोश के अनुसार कौन सा शब्द तीसरे स्थान पे आएगा, which word will come third in the order of the dictionary, dictionary के अनुसार। तो जो भी अपना देखिए एबीसीडी के अनुसार सब कुछ जमा रहता है, एबीसीडी से लेके जेड तक जो सीक्वेंस रहता है उसी को फॉलो करना है शब्दकोश को। तो देखिए हम क्या है, इनमें से तीसरे नंबर पे कौन सा आएगा, ठीक है, एग्जीक्यूटिव क्या है, एग्जीक्यूटिव है, और क्या है, एक्सपीरियंस है, एविडेंस है, एंड then everyone है। इसमें सबसे पहले अब देखिए ई सब में है, ई सब में है, एक्स है, वी है, वी है और एक्स है। तो बताइए एक्स पहले आता है या फिर वी पहले आता है, वी पहले आता है ना, वी पहले आता है। चलिए अब इन दोनों वी में, वी के बाद कौन सा है देखिए, अब तो एक्स तो इन लोग तो लास्ट में हो जाएंगे, क्योंकि देखिए एक्स वाई जेड उससे पहले you we आ जाता है, वी पहले आ जाता है, एक्स बाद में। तो अब वी के बाद देखें ई आया है, एक में आई आया है, तो ई पहले आता है या आई पहले आता है, ई पहले आता है, तो पहला नंबर मिल गया एवरीवन को, ठीक है। दूसरा नंबर देखिए वी आया है, उसके बाद आई है, तो ये दूसरा नंबर हो गया। अब देखिए एक्स आया था यहाँ पे, हम एक्स पे रोक दिए थे, अब इन दोनों में से कोई तीसरे और चौथे नंबर पे आएगा। तो एक्स के बाद देखें यहाँ पे ई आया हुआ, क्या आया, ई आया हुआ, एक्स के बाद यहाँ पी आया हुआ, तो ई पहले आता है या पी पहले आता है, ई पहले आता है, ये हो गया आपका थर्ड नंबर पे, ठीक है, और ये हो गया फोर्थ नंबर पे। हमको कौन से नंबर पे चाहिए, थर्ड नंबर पे। थर्ड नंबर पे कौन सा वर्ड आएगा, ठीक है, तो क्या आ रहा है, एग्जीक्यूटिव, ठीक है, एग्जीक्यूटिव हो गया ना। चार कितने वर्ड थे टोटल, चार, एग्जीक्यूटिव और क्या है, एक्सपीरियंस, एविडेंस एंड एवरीवन। तो अपना आंसर आ गया ऑप्शन नंबर ए एग्जीक्यूटिव, ठीक है, हो गया ना क्लियर, समझ गए सभी प्रकार के क्वेश्चन जीआई से संबंधित कर लिए, मेंटल एबिलिटी बहुत ही अच्छे से सॉल्व। कमेंट बॉक्स में आंसर आपके आने चाहिए, ठीक है ना। अगर आप नवोदय अल्फा बता दिया मैंने कि नवोदय विद्यालय की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए नवोदय अल्फा बैच की शुरुआत कब से हो रही है, पंद्रह मई से। तो अब देखिए ज़्यादा समय नहीं रह गया है, आपके पास सात दिन का लगभग समय है, तो जल्दी से जल्दी इनरोल करके अपनी तैयारी आप स्टार्ट कर सकते हैं। अगर पंद्रह तारीख से पहले इनरोल कर लेंगे तो आपको दो सौ रुपये की विशेष छूट मिलेगी, तो जल्दी से जल्दी इनरोल कीजिए। देखिए इसमें वीडियो लेक्चर्स मिलेंगे, एक्सरसाइज क्वेश्चन, चैप्टर के टेस्ट होंगे, साथ में आपके लिए टेलीग्राम ग्रुप की सुविधा है।
ठीक है, जिसमें आपके डाउट आप भेजेंगे, बच्चे ही सॉल्व कर देंगे, कुछ नहीं समझ आएगा तो उससे रिलेटेड हम वीडियो बनाकर आप सभी को समझा देंगे। साथ में आप नेक्स्ट ईयर के लिए sainik school की तैयारी कर रहे हैं 2024 के लिए या फिर आने वाले सालों के लिए, तो आपके लिए सैनिक अल्फा बैच है। इसमें भी आपके जितने भी सब्जेक्ट हैं बहुत ही अच्छे ढंग से पढ़ाए जाएंगे, बहुत ही अच्छे ढंग से आप सभी की तैयारी होगी। ठीक है, तो आप नेक्स्ट ईयर के लिए अगर sainik school की तैयारी कर रहे हैं तो हमारे सैनिक अल्फा बैच में इनरोल करके अपनी पढ़ाई स्टार्ट करें। देखिए अगर हम नवोदय की तैयारी कर रहे हैं तो यहाँ रिकॉर्डेड बैच भी है आपके लिए, अर्जुन बैच, जिसमें सभी कुछ जितने भी मटेरियल्स होंगे, जैसे वीडियोस हैं, मैथ्स के, Mental Ability के, साथ में लैंग्वेज के, सब कुछ एक साथ दे दिए जाएंगे। ठीक है, सब कुछ एक साथ रिकॉर्डेड बैच है आपके लिए, तो अर्जुन बैच में इनरोल करके आप तैयारी कर सकते हैं। और बाकी नवोदय अल्फा बैच में सब कुछ सीक्वेंस से होगा आपका, पहले चैप्टर वन पढ़ाया जाएगा, then उसका टेस्ट होगा, ठीक है, फिर नंबर सिस्टम, बेसिक मैथ्स, सब कुछ सिस्टम से एकदम सीक्वेंस से आपको चलेगा। यहाँ सब कुछ एक बार में आपको दे दिया जाएगा। ठीक है, तो अर्जुन बैच में भी इनरोल करके नवोदय विद्यालय की आप तैयारी कर सकते हैं। साथ में ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन प्रैक्टिस के लिए आपके पास मॉक टेस्ट है, मॉडल पेपर है, sainik school नवोदय विद्यालय दोनों के लिए है, तो जिसकी भी आपको जरूरत है उसमें इनरोल करके और बहुत ही अच्छे ढंग से आप अभी तैयारी कर सकते हैं। ज़्यादा जानकारी के लिए आप हमारे हेल्पलाइन नंबर six two six zero three double eight three six one पर कॉल करके इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। ठीक है, याद रखिए number six two six zero three double eight three six one. आप ऐसा कीजिए, देखिए प्ले स्टोर पे जाना है आप सभी को, द्रोण स्कूल का ऐप इंस्टॉल करना है। इंस्टॉल करने के बाद जितने भी कोर्सेज दिख रहे हैं, जिसकी भी आपको जरूरत हो उसमें इनरोल कर लीजिए। नहीं समझ आ रहा है, कुछ जानकारी चाहिए तो हेल्पलाइन नंबर आपको मैंने बता दिया, यहाँ इनरोल कर सकते हैं। साथ में देखिए Telegram channel है, यहाँ पे सबसे पहले आप सभी के जो भी नोटिफिकेशन जरूरी चीज़ें सबसे पहले यहाँ अपलोड की जाती है, तो चैनल में आप सभी ज्वाइन हो जाए। साथ में अभी तक आपने द्रोण स्कूल के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक जरूर करें। ठीक है, ताकि जो नोटिफिकेशंस है आपके पास सबसे पहले आ जाए। साथ में आप सभी को वीडियो को लाइक करना है, दोस्तों को शेयर करना है और कमेंट बॉक्स में जितने भी क्वेश्चंस मैंने पढ़ाए उसके आंसर लिखना है सभी को। पूरा वन से फिफ्टीन क्वेश्चन पढ़ाए तो one two three four fifteen तक पूरा लिखना है, इसका आंसर ये होगा। क्योंकि आप स्टार्टिंग से आदत डालेंगे तो आपको बिल्कुल प्रैक्टिस बहुत जल्दी आपकी तैयारी हो जाएगी, आराम से रिवीजन भी कर सकेंगे। ठीक है, बहुत ही अच्छे से आप सभी को पढ़ाई करना। फिर मिलते हैं इसी प्रकार के वीडियो के साथ।